Bokaro के चर्चित शिव मंदिर चिरका धाम में आज सुबह पूजा के वक्त मंदिर परिसर में विशालकाय सांप निकलने से अफरा तफरी का माहौल कायम हो गया। हालांकि पुजारी के मुताबिक लगातार तीन दिनों से बदल बदल कर सर्प का दर्शन हो रहा है, जिसके बाद पूरे इलाके का माहौल भक्तिमय हो गया है। सांप निकलने की खबर मिलते ही सैकड़ों श्रद्धालु मंदिर परिसर में आ जाते हैं और सर्प दर्शन करते हैं। लोगों की मान्यता है सावन के पावन महीने पर सर्प का दर्शन भगवान शिव के मंदिर में होना अपने आप में बहुत बड़ी ईश्वरीय कृपा है। लोगों के अनुसार भगवान शिव के शिवलिंग से लिपटा यह सांप किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहा है, बल्कि दर्शन देने के बाद स्वयं मंदिर से निकलकर जंगल की ओर चल देता है। इस दर्शन से सैकड़ों श्रद्धालु भाव विभोर हैं। मंदिर परिसर भगवान शिव के जय घोष से गुंजायमान हो उठा है। मंदिर के पुजारी के मुताबिक दो दिन पहले एक अजगर भी निकला था।
एक दो दिन बाद अजगर का दर्शन हुआ था और कल मंगलवार शाम सात बजे बाबा उदय बाबा जी के कुटिया में नाग बाबा का दर्शन हुआ और सब लोग आके बाबा का दर्शन किया। एक दो घंटा बाबा के कुटिया में रहा और सबको दर्शन देने के बाद बाबा यहाँ से अपना गमन कर लिया।
का गार्ड फोन किया जब ओंकार मंदिर से बाबा निकल करके बाबा उदय बाबा जी यहाँ रहता था, उसका देहांत हो गया है, उसका कुटिया में आकर के खड़ा है, आइए आप लोग बाबा का दर्शन कीजिए। हम लोग दौड़ते हुए आए, सभी पहुंचे, गांव ग्रामीण का कुछ आदमी पहुंच पहुंचा आके बाबा का बाबा अपना सासुर रूप से खड़ा रहा, सभी दर्शन किया। दर्शन करने के बाद बाबा वहीं पर रुका रहा, हम लोग उसको कुछ नहीं किया। जो जो था भक्त दर्शन करके उसके बाद उसका केवाड़ी हम लोग बंद कर दिए। सुबह का देख रहा है बाबा वहां से चला गया है। ये सब बाबा का लीला है। जय बाबा चचकेश्वर, हर हर महादेव।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।